RSS प्रमुख मोहन भागवत का बयान कि देश में मुसलमानों को डरने की जरूरत नहीं है, लेकिन उनको ये भाव छोड़ना पड़ेगा कि हम बड़े। हमारे साथ मौजूद हैं जेडीयू के प्रधान महासचिव KC tyagi साहब। सर, मोहन भागवत जी कह रहे हैं मुसलमानों को डरने की जरूरत नहीं है।
श्री मोहन भागवत जी का वक्तव्य 2024 के लोकसभा चुनाव की पटकथा है। पुनः एक बार हिंदू और मुसलमान के बीच में संस्कृति और सभ्यता के बंटवारे के सवाल उठा करके उन्होंने भारतीय जनता पार्टी को ये लिखित दस्तावेज दिया है। डॉक्टर लोहिया का मानना था कि चाहे बाबर हो और चाहे मोहम्मद गोरी हो, मुसलमानों को उनको अपना पूर्वज स्वीकार नहीं करना चाहिए। उसी तरह से जायसी और रसखान को भारत के हिंदुओं को अपने पुरखे की तरह से व्यवहार करना चाहिए, तब कोई समाज और सभ्यता आगे बढ़ती है। उनके वक्तव्य से चुनावी राजनीति की बू आ रही है।
तो सर, चुनावी राजनीति की वो आ रही है क्योंकि जो है क्या बीजेपी अब मुसलमानों को जो साधने की कोशिश कर रही है, आप ये कह रहे हैं क्या?
नहीं, इसमें हिंदू मुस्लिम डिवाइड होता है। जो अतीत की चीजें हैं उनको नए तरीके से स्मरण कराना, समय ने जिन घावों को भर दिया है उन घावों को नए तरीके से खोलना, ये चुनाव से पूर्व की प्रक्रिया का हिस्सा है।
लेकिन सर, मोहन भागवत जी का बयान देखें तो वो तो कह रहे हैं मुसलमानों को डरने की जरूरत नहीं है, तो वो तो ये बता रहे हैं कि अगर देश में इस तरह का माहौल बनाया जा रहा है कि मुसलमान असुरक्षित हैं, तो वो नहीं, ऐसा नहीं है।
नहीं, इसके अलावा जो उन्होंने और प्रश्न उठाए हैं कि भारतीय मुस्लिम्स को उस सिंड्रोम में नहीं रहना चाहिए कि ये कभी बादशाह थे, ऐसा कहकर के वो पुरानी पटकथा को नए तरीके से लिखने का प्रयास कर रहे हैं।
इसके अलावा जो है मोहन भागवत जी ने जो एलजीबीटी समुदाय है उसका भी समर्थन किया है, उसको लेकर के तमाम तरह के देश में जो है व्यूज सामने आते हैं, तो उस पर जो है मोहन भागवत जी ने अपना रुख साफ किया है।
हिंदू समाज के कई व्याख्याकार और कई धार्मिक नेताओं इसका विरोध कर चुके हैं, इसलिए भागवत जी का दिया, दिया गया वक्तव्य चौंकाने वाला है।
भागवत जी का दिया गया ये वक्तव्य चौंकाने वाला। और रही बात मुसलमानों को लेकर जिस तरीके से मोहन भागवत का बयान सामने आया है, तो वो 2024 की राजनीति की एक और तस्वीर है, ये कहना है KC tyagi साहब का। सहयोगी कैमरा पर्सन आदर्श नायर के साथ अंकित गुप्ता, ABP News, दिल्ली।